नमस्कार मित्रों, पिछली कक्षा में हमने कक्षा बारह के Poetry के फर्स्ट चैप्टर के रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन के बारे में पढ़ा था, जो कि आपकी परीक्षा में आठ अंकों का आता है। आज हम Central Idea के बारे में देखेंगे, जो कि आपकी परीक्षा में छः अंकों का आता है। आपकी परीक्षा में तीन पोयम दी होंगी, जिनमें से किसी एक का आपको Central Idea लिखना होगा, अर्थात तीन पोयम के नाम लिखे होंगे और उनका आपको Central Idea लिखना होगा। Central Idea आप सही से लिख देंगे तो आपको पूरे छः नंबर मिल जाएंगे। तो आज हम Central Idea होता क्या है? Central Idea होता है उस पोयम को लिखते समय उसके पीछे लेखक का विचार क्या था, तो वो अर्थात पोयम में केंद्रीय विचार, Central Idea का अर्थ होता है केंद्रीय विचार, अर्थात केंद्रीय विचार क्या था। चलिए हम आज अध्ययन करते हैं। इसे अपनी कॉपी में नोट कर लेना है और इसको अच्छे से याद कर लेना है। अगर आपने पिछली कक्षाओं के अर्थ को पढ़ा होगा तो आपको ये Central Idea बहुत ही सरल लगेगा और याद करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपको, आपने अभी तक इस चैप्टर के अर्थ का अध्ययन न किया हो तो आप विद्यालय के यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर पिछली कक्षाओं का अध्ययन कर सकते हैं। चलिए देखते हैं। A happy man is honest. एक खुशी व्यक्ति ईमानदार होता है। He does not waste his time. वह अपना समय बर्बाद नहीं करता। He is not after money. वह धन के पीछे नहीं भागता। He is satisfied with what he has. वह उसी संतुष्ट रहता है जो भी उसके पास है। He fears God. वह भगवान से डरता है। Truth is the guide of his life. उसके जीवन का पथ प्रदर्शक सत्य होता है। He does not harm others. वह दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचाता। He does not care for death. वह मृत्यु की चिंता भी नहीं करता। For him joys and sorrows are alike. उसके लिए आनंद और दुख एक समान होते हैं। He has full control over his desires. उसके अपनी इच्छाओं पर पूरा नियंत्रण होता है। He is not subject to the will of the of other people.
ऑफ यहाँ पर दो बार लिख के ऐसे काट देना है। He is not subject to the will of other people, वह दूसरे की इच्छाओं का दास नहीं होता है, ये नहीं रहेगा यहाँ पर। Will of other people, he does, he does what he thinks proper, वह वही करता है जो उसे ठीक लगता है। यहाँ पर आपको ऑफ काट के अन्य सभी को लिख लेना है, ठीक है। ऑफ दो बार लिख गया तो ऑफ एक ऑफ नहीं लिखना है आपको। तो ये पोएम का Central Idea होगा, छः अंकों का आता है, बहुत ही सरल होता है, इसे याद कर लेंगे। और अगर आप अभी तक आपने विद्यालय के चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी यूट्यूब चैनल को subscribe कर लें, जिससे आपके आगे की पढ़ाई चलती रहे। अगली कक्षा में हम अगले चैप्टर का अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।